आपने आज इस छोटे से मैदान में इतने सारे बबबर शेर और शेरनिया कैसे कटा कर दिये और देखिए एक साथ प्यार से खड़े हैं ये हमारा कॉंग्रेस का कार्य करता किसी से नहीं डरता एक इंच पीछे नहीं हटता और देश के लिए अपनी जान देने के लिए त्यार रहता है अच्छा मुझे कहा मुझे कहा पार्लेमंट में कल कहा राहूल जी सुनिये सुनिये पार्लेमंट में कल कहा बीजेपी को लोगों ने आपने भाशन दिया भाशन के लिए माफी दीजिए मुझे कहते हैं सही बात बोलने के लिए माफी बोलूं माफी मांगूं भाईयो और भेनो मेरा नाम राहूल सबरकर नई है मेरा नाम राहूल गादी है मैं सच्चाई के लिए कभी माफी नहीं मांगूगा मर जाओंगा मकर माफी नहीं मांगूगा और ना कोई कॉंग्रेस वाला माफी मांगेगा माफी नरेंद्र मोदी को मांगनी है नरेंद्र मोदी को देश से माफी मांगनी है और उनके जो असिस्कंट है अमिठ्षा उनको देश से माफी मांगनी है क्यूं मांगनी है मैं आज आपको बताने आया हूँ सबसे पहले सबसे पहले ये देश कि शक्ती इस देश की आत्मा इस देश की शक्ती इसकी अर्ध विवस्ता थी अर्ध विवस्ता है नहीं थी पूरी दुनिया हमारी ओर देखती थी कहती थी ये हिंदुस्तान में क्या हो रहा है ये देश, अलग-अलग धर्मों का देश, अलग-अलग जातियों का देश, अलग-अलग विचारधरों का देश, मिलकर एक साथ 9% GDP, पर कैसे चल रहा है, एक तरफ चीन, दूसरी तरफ इंदुस्तार, चिंडिया बोलते थे, चिंडिया, चायना और इंडिया, दुनिया का भविश्य, चायना और इंडिया, और ये देखिये, ये प्यास पकड़े हुए आज, यह प्याज पकड़े हुए आज दो सो रुपे दो सो रुपे हिंदुस्तान के अर्द्वबस्ता नरेंद्र मोदी ने स्वयम अकेले नश्ट कर दी खटम कर दी आपको याद होगा आद बज़े रात को भाईयों और बेनो 500 रुपे का नोट 1000 रुपे का नोट मैं रद करने जा रहा हूँ और हिंदुस्तान के अर्द्वबस्ता को नरेंद्र मोदी ने ऐसी चोट मारी कि आज तक जो नुकसान हुआ वो ठीक नहीं हुआ आपसे जूट कहा काले धन के खिलाफ लड़ाई है काले धन को खतम करना है ब्रश्चा चार के खिलाफ लड़ना है जूट कहा माताए बेहनों के घरों से जेब से युवाओं के जेब से पैसा निकला और लाखों करोर रुपे अदानी और अनिल अमबानी के हवाले किये उसके बाद गपर सिंग टैक्स मनमोन सिंग जी ने कहा चितामरम जी ने उनसे कहा इसको आप बिना पाइलेट प्रोजेक्ट मत लागू कीजिए देश का नुकसान हो जाएगा जो हमने बनाया है पूरे देश ने प्यार से खून पसीने से अर्ट्रवस्ता खड़ी किये नश्ट हो जाएगी नरेंदर मुदी कहते हैं नहीं मैं तो बारा बचे रात को गबर सिंग टैक्स लागू करके ही दिखाऊंगा कर दिया और हुआ क्या 45 साल सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज क्या 9% जीडीपी क्रोट रेट होती थी आज 4% पे पहुँच गए हैं और वो भी उन्होंने जीडीपी नापने का तरीका बदला जीडीपी नापने का तरीका बदल दिया तो अगर आप हमारे तरीके से पुराने तरीके से जीडीपी नापो तो आज 0.5% जीडीपी ग्रोट रेट है हिंदुस्तान का बाई और बेनो हिंदुस्तान के सब दुश्मन मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ मगर हिंदुस्तान के सब दुश्मन चाहते हैं और चाहते थे कि हिंदुस्तान की शक्ती हिंदुस्तान की अर्द्वबस्ता नश्ट की जाए और वो काम दुश्मनों ने नहीं किया वो काम हमारे प्रधान मंत्री ने किया और फिर अपने आपको प्रधान मंत्री देश भक्त कहते हैं पूरा का पूरा पैसा दो तीन उद्योग पतियों को पकड़ा दिया है सब उद्योग पतियों को नहीं इस देश में बहुत सारे इमांदार उद्योग पती हैं और मैं इस बात को मानता हूँ कि अगर किसान इस देश को बनाता है मज़ूर इस देश को बनाता है छोटा दुकांदार इस देश को बनाता है तो इमानदार उद्योग पती भी इस देश को बनाता है मगर पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोदी ने मैं एक नाम लेता हूँ एक नाम लेता हूँ पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोधी ने अदानी को पच्चास कॉंट्राक्ट दिये एक लाग करोर रुपे से जादा देश के एरपॉर्ट पकड़ा दिये देश के पॉर्ट पकड़ा दिये बिना कॉंट्राक्ट दे दिया क्यों? क्यों दिया? इसको आप क्या कहेंगे इसको आप चोरी नहीं कहेंगे इसको आप रस्ताचार नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे इसको एक लाग चालिस हजार करोर रुपे कुछी दिन पहले पंद्रा बीस लोगों का कर्जा माद किया है आप से आप से टेलेफोन इस्तिवाल करने के लिए पचास परसेंट रेट बढ़ा देंगे और फिर बड़े से बड़े उद्योग पतियों का साथ हजार करोर रुपए माफ कर देंगे अर्थ विवस्ता क्या होती है जब तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों के पास, किसानों के पास, मजदूरों के पास, युवाओं के पास जेब में पैसा नहीं होगा तब तक हिंदुस्तान के अर्थ विवस्ता आगे नहीं जा सकती है मैं आपको समझा देता हूँ हिंदुस्तान का किसान, मजदूर, युवा आप लोग माल खरीते हो जब आप के जेब में पैसा होता है आप चीज़े खरीते हो खरीतों नहीं खरीते हो शर्ट, पैंट, जूता, मॉबाइल फोन, काले चश्मे जैसे आपके है ये आप खरीते हो जब आप खरीदते हो फैक्टरिया ये चीज़े बनाती है जब फैक्टरिया ये चीज़े बनाती है आप ही लोगों को उन फैक्टरियों में रोजगार मिलता है ये एकनॉमिक सिस्टम है पैसा पहले गरीब लोगों ये जेब में डालो किसानों के हाथ में डालो मजदूरों के हाथ में डालो वही पैसा किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार पैसे का प्रयोग करेंगे चीजे खरीदेंगे चीजे खरीदेंगे, डिमांड बनेगा डिमांड बनेगा, फैक्ट्रिय बनाएंगे नरेंद्र मोधी ने आप सब के जेव में से पैसा छीन के निकाल दिया बगेल जी ने कहा 36 गण में 2500 रुपे दान के मिलते हैं मद्यप्रदेश, राजिस्तान 36 गण करनाटा पंजाब इन प्रदेशों में हमने कर्जा माफ क्यों किया इन प्रदेशों में हम सही MSP क्यों देते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान के किसान के बिना हिंदुस्तान के किसान के बिना अर्ध विवस्ता आगे जा ही नहीं सकती मन्रेगा हमने क्यों दिया क्योंकि हम जानते हैं हिंदुस्तान के मजदूर के बिना ये देश आगे नहीं जा सकता है तो नरेंद मोदी ने पूरा पैसा खीच के अपने दो तीन चार मित्रों को दे दिया और हिंदुस्तान की अर्ध वेवस्ता को नश्ट कर दिया मगर वो वहां नहीं रुके वो वहां नहीं रुके बाटने का काम करते हैं आपने पूरे देश ने नरेंद मोदी को चुना क्यों चुना हिंदुस्तान को मजबूत करने के लिए चुना और दियास्ता को मजबूत करने के लिए चुना युवाओं को रोजगा देने के लिए चुना वो काम नरेंद्र मोदी ने नहीं किया चार परसेंट पे जीडी पे पहुंच गई 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज दिन भर किसारा आता मत्या कर रहे हैं मैंने पार्लमेंट में सवाल पूछा भाई बताओ हिंद्र मोदी की सरकार है कितने किसानों ने करज़ा कितने किसानों ने आता मत्या की सरकार जवाब देती हमें मालूम नहीं पार्लमेंट में सवाल का जवाब देती हमें मालूम ही नहीं पर देशों से जाके पूछिया हमें नहीं मालूम इनको ये भी नहीं मालूम कि हिंदुस्तान की रीड की हटी के किसान कितने किसानों ने अपनी जान ली शर्मानी चाहिए इन लोगों को मगर पूरे देश को मालूम है